नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल प्रतियोगिता संसार में। आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश General knowledge के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो आपको हेल्प करेंगे आपके आने वाले एग्ज़ाम में। अभी हाल रिसेंटली जो आपका हिमाचल प्रदेश का tgt_commission होना है, उसमें hptet भी अभी आने को है, तो उसमें भी आपको ये हेल्प करेगा। और क्लेरिकल के लिए जो जितने भी आपके hpsssb के एग्ज़ाम है उसमें भी आपको हेल्प करेगा। hppsc के कोई भी एग्ज़ाम हो उसमें आपको ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा। तो आइए डिस्कस करते हैं। First, earlier inhabitant in Himalayan foothills were, कौन थे जो हिमालय की तलहटियों में रहने वाले, वहाँ के सबसे पहले प्रारंभिक निवासी कौन थे? तो आपके ऑप्शन के हिसाब से इसमें सबसे जो है वो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, कोल्स, जो वो यहाँ के प्रारंभिक निवासी थे। The Chamba princely state was founded by Meru Varman in 550 AD with its capital as, तो जो है वो किसने चंबा राज्य की स्थापना किसने की? मेरू वर्मन ने 550 में। तो किस ऐसे अपनी राजधानी किस किससे अपनी राजधानी बनाया इन्होंने? तो आपका सही जवाब है option D Brahmapura. Next, Mahmud of Ghazni attack Nagarkot in his seventh assault on India in 1009 AD. Who was the ruler of Katoch dynasty in Kangra during this time? तो मोहम्मद गजनवी के जब ने आक्रमण किया 1009 में कांगड़ा पे, तो उस समय वहाँ पर कटोच डायनेस्टी का कौन सा राजा जो है वो शासन कर रहा था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी राजा जगदीश चंद। अब देखिए इसमें कवर हो रहा है कि महमूद गजनी ने अटैक किया, कौन सा सेवन्थ उसमें, ठीक है, सेवन्थ सातवां आक्रमण था उसका, और कब 1009 में वो हिमाचल में उसने ये किया। तो उस समय कांगड़ा में जो था वो किस कौन सी डायनेस्टी थी? कटोच डायनेस्टी का शासन था। और कचो-, कटोच डायनेस्टी के किस राजा का शासन था? राजा जगदीश चंद। तो ये इसमें एक साल लगभग 4-5 क्वेश्चन इसमें आपके कवर हो रहे हैं। Next, in order to escape the wrath of revolutionaries in Shimla in 1857, the Britisher fled from Shimla and took shelter at. तो कहाँ उन्होंने शरण ली जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, तो क्रांतिकारियों से बचते हुए जो ब्रिटिशर्स ने वो कहाँ शेल्टर लिया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी जुनगा। जुनगा में लिया विद राजा ऑफ क्योंथल, क्योंथल के राजा के साथ वो वहाँ चले गए। Next, who organised quit India movement in Shimla in 1942? तो किसने shimla में ऑर्गेनाइज किया भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में? तो इसका सही जवाब है option C Rajkumari Amrit Kaur. Next, the Keonthal princely state was founded in 1211 AD by, किसके द्वारा जो है वो क्योंथल राज्य की स्थापना की गई 1211 में? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी गिरिसेन। गिरिसेन के द्वारा क्योंथल राज्य की स्थापना की गई। Next, Who found the first government of Shangri Prajamandal in hill state of Himachal Pradesh in 1947? तो ऑप्शन के हिसाब से कि किसने शांगरी प्रजामंडल की जो स्थापना की हिल हिमाचल के हिल स्टेट्स में, तो इसका सही जवाब है Chiranji Lal Verma. Next, when was the legislative assembly of Himachal Pradesh dissolved and given the status of union territory? कब इसको भंग किया गया और इसको जो है वो केंद्र शासित प्रदेश का जो है दर्जा दिया गया हिमाचल को? तो इसका सही जवाब है एक नवंबर 1956। Lord Mayo the governor general of India came to Chamba on. Lord Mayo जो जिन्होंने जनगणना करवाई थी सबसे पहले, तो वो कब हिमाचल आए? सबसे पहले जो हिमाचल के कहाँ आए? चंबा में। तो कब आए? इसका सही जवाब है ए थर्टीन नवंबर 1871 में आए थे वो। Next, the Britishers who discovered Shimla, the Britisher who discovered Shimla for the first time in 1819 AD was, कौन वो थे अंग्रेज जिन्होंने shimla की, जिन्होंने shimla को खोजा कि shimla नाम की कोई कोई जगह है, ऐसा कोई हिल्स हिल टॉप है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए लेफ्टिनेंट रोज़। ये लेफ्टिनेंट रोज़ ने जो है shimla को खोजा है। Next, Panini mention Trigarta as, Panini ने जो त्रिगर्त को जो है वो क्या कहा है? तो इसका जो सही जवाब है वो है आयुधजीवी संघ। त्रिगर्त को उन्होंने आयुधजीवी का संघ कहा। Next, Chamba town was named so by Sahil Varman after the name of his daughter. तो चंबा को जो है वो क्यों इसका नाम चंबा रखा साहिल वर्मन ने? किसने रखा? साहिल वर्मन ने। उसकी डॉटर के नाम पे, क्या नाम था उसकी डॉटर का? तो आपका सही जवाब है option B Champavati. From one hundred nine A D, एक हज़ार नौ to one thousand forty three A D, Nagarkot remained under the control of. Nagarkot 1009 से और 1043 ईस्वी के बीच नगरकोट किसके कंट्रोल में रहा, किसके अंडर रहा मतलब? तो इसका सही जवाब है महमूद और गजनी, गजनवी, ये इसके अंडर रहा नगरकोट किला। Next, Which ruler of Bushahr opposed Britishers during the revolt of 1857? किसने, जो बुशहर का कौन सा राजा था जिसने क्या बोलते अंग्रेज़ों का विरोध किया अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी राजा शमशेर सिंह। इन्होंने जो है अंग्रेज़ों का विरोध किया था। Next, the foundation of Mandi state was laid down at Bhuli in the thirteen century by. तो फाउंडेशन ऑफ मंडी स्टेट किसके द्वारा तेरहवीं शताब्दी में किसके द्वारा रखी गई? तो इसका सही जवाब है Ban Sen, option C. When was Bushahr Riyasat Praja Mandal formed? कब बुशहर रियासत प्रजामंडल की स्थापना कब की गई? तो इसका सही जवाब है C 1941 AD. Next, in 1972 AD Himachal Pradesh government reorganised Kangra into following three districts. उन्नीस सौ बहत्तर में हिमाचल प्रदेश का द्वारा गठन किया गया, पुनर्गठन किया गया, तो कांगड़ा को जो है वो तीन डिस्ट्रिक्ट में बांट दिया गया। तो वो कौन से तीन डिस्ट्रिक्ट में इसको बांटा गया? तो इसका सही जवाब है option D Una, Kangra and Hamirpur. और इसका कब? उन्नीस सौ बहत्तर में पुनर्गठन हुआ। Next, Viceroy Lord Curzon visited Chamba along with his wife and spent a week there on. Lord Curzon ने जो है चंबा राज्य को की यात्रा की और उन्होंने वहाँ अपनी पत्नी के साथ एक सप्ताह बिताया। तो कब उन्होंने वो यात्रा की वहाँ की? तो इसका सही जवाब है option D first September nine hundred, nineteen hundred. Next, which slogan got popularised at Idgah Maidan Shimla in honour of Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi के सम्मान में ईदगाह शिमला में जो है कौन सा जो नारा वो बड़ा फेमस हुआ वहाँ पे? तो इसका सही जवाब है बेताज बादशाह की जय, ऑप्शन बी। ये उस समय बड़ा फेमस हुआ उनके जब महात्मा गांधी ईदगाह शिमला आए थे। And next, Satyanand Stokes attend the session of Indian National Congress in 1920 AD 8। कहाँ किया था? 1920 का उन्होंने जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन था, अधिवेशन, वो उन्होंने कहाँ पे अटेंड किया था सत्यानंद स्टोक ने? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी नागपुर में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न थे आज के हमारी इस वीडियो में, और ये आपको हेल्प करेंगे आने वाले हर तरह के एग्ज़ाम में। जब आप हिमाचल से रिलेटेड कोई भी एग्ज़ाम देते हैं लगभग ये उसमें हर में पूछे जाते हैं, और इनमें से कोई ना कोई प्रश्न अवश्य पूछा जाता है हर साल और हर एग्ज़ाम में। तो इसलिए इनको थोड़ा आप बार बार इनको सुनिए, बार बार इनको पढ़िए, और ये आपको हेल्प करेंगे पूरी तरह से, ताकि आपके बिल्कुल गलत ना हो और आप ये नंबर आपके पक्के हों। तो अगर इसी तरह की और भी वीडियोज़ आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल प्रतियोगिता संसार को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर मेरी वीडियो को ज़रूर करें और बने रहें आगे की वीडियोज़ के लिए मेरे साथ।